हाय एवरीवन, तो class 10th की लाइट रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन की सीरीज जो हमारी चल रही थी उसको आगे बढ़ाते हुए आज हमारा टॉपिक आ चुका है Lens, जो कि इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है, जिसमें हम Lens के बारे में पढ़ेंगे, उसके टाइप्स के बारे में पढ़ेंगे। फिर सिमिलरली जैसे मिरर के अंदर हमने उसकी इमेज फॉर्मेशन रिलेटेड डेफिनेशंस देखी थी, वैसे ही यहाँ पर भी, भी आप कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस देखोगे। तो चलिए शुरू करते हैं। जी हाँ, मेरा नाम है DheeRaj और आप देख रहे हैं Physics with DheeRaj। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है Lens। Lens जैसा कि आपको पता है, तो सबसे पहले अगर हम Lens को डिफाइन करें तो lens, a lens, a lens is a transparent medium, is a transparent medium, transparent medium which is bounded by, which is bounded by, which is bounded by two surfaces, two surfaces, which is bounded by two surfaces of which, of which one of both are spherical, one of both are spherical। यानी कि Lens क्या है? Lens एक ट्रांसपेरेंट मीडियम है। जैसे कि कोई आपने देखा होगा, ये हमारा Lens होता है ऐसे Convex lens, ऐसे ही आपने एक Concave lens देखा होगा, ठीक है ना। ये एक हमारा ट्रांसपेरेंट मीडियम है जिसको हमने क्या किया हुआ है, बाउंड किया हुआ है। किस तरीके से? दोनों साइड के स्फीयर से। तो चलिए आइए समझते हैं कि किस तरीके से मैंने इसको बाउंड किया हुआ है। एक सेकेंड, हाँ जी, तो हमने किस तरीके से बाउंड किया हुआ है। तो देखो यहाँ पर सबसे पहले बात करेंगे Lens, तो पता चल गया आपको, डेफिनेशन आपने लिख ली है। जैसे कुछ इस तरीके से मैंने बना दिया, ये दो Lens मैंने बनाए, ये Convex है, ये कॉनकेव है। बोला गया है इसको दो सरफेस से बाउंड किया गया, या तो आप दोनों सरफेस से बाउंड करो, अगर हम इसको बढ़ा दे तो ये पूरा स्फीयर बन जाएगा, इसको भी आप बढ़ा दोगे तो ये पूरा पूरा स्फीयर बन जाएगा। तो Lens एक ऐसा ट्रांसपेरेंट मीडियम है जिसको दो साइड से बाउंड करते हैं, या दो से नहीं तो एटलीस्ट एक साइड से तो आपको बाउंड करके ही रखना है। यानी कि एक सरफेस को मैं हटा दूं, एक सरफेस को ऐसे कुछ बना दूं सीधा, तो तब भी ये क्या कहलाएगा, Lens कहलाएगा। अच्छा, Lens तो आपने देखे होंगे ना, कई बच्चे ऐसे होंगे जो अभी भी ग्लासेस वगैरह या Lens लगाकर video देख रहे होंगे, उनको लगे होंगे। तो सीधी सी बात है, एक ट्रांसपेरेंट मीडियम है, आर पार देख पा रहे हो उस पर, और उस पर भी आपके पावर के भी लगे होंगे, किसी के कैसे लगे होंगे, जो नहीं, जिसके नहीं लगे हैं तो ऑटोमेटिकली हमारी आईज में भी लेंसेज लगे हुए हैं, जिसकी वजह से आप देख पा रहे हो। 576 मेगापिक्सल से आप क्या कर पा रहे हो, मुझे देख पा रहे हो उतने अच्छे कैमरे से। और आप सोचते हो कि आईफोन का कैमरा अच्छा है, आपकी आंखों का खुद का जो कैमरा है वो 576 मेगापिक्सल का है। तो सोचो कितनी अच्छी इमेज आप देख पाते हो इस दुनिया को, और खुद को तस्वीरों में कैद करना चाहते हो। तो चलो देखते हैं, समझते हैं। तो आज से अगर दुनिया को देखोगे तो अपनी 576 मेगापिक्सल की आंखों से देखना ज़्यादा खूबसूरत लगेगी। तो देखिए Lens की बात करें तो Lens की सबसे पहले हम टाइप्स की बात करते हैं।
टाइप्स आपके दो हैं। नंबर फर्स्ट जो टाइप है वो है आपका Convex lens. Convex lens, अब देखो Convex lens समझते हैं, ऐसे कुछ आपका Convex lens होता है, ऐसे कुछ आपको देखने को मिलेगा, यानी कि दो सरफेस से क्या करा गया है, इसको बाउंड किया गया है। अच्छा, इसका एक नाम और होता है कन्वर्जिंग Lens. कन्वर्जिंग Lens. अब इसको कन्वर्जिंग Lens क्यों बोलते हैं, आओ समझते हैं। जब कभी भी इस Lens पे, कभी भी इस Lens पे कोई रेज आती है, कहाँ से, इन्फिनिटी से, मान के चलो कहीं दूर से कोई Lens आ रही है। वैसे आपके कोर्स में जो Lens है वो बहुत छोटा Lens है, थिन Lens. थिन Lens समझ रहे हो, मतलब बहुत छोटा सा एक, ये सुई देखी होगी ना आपने घर पे, बिल्कुल उतना पतला उतना छोटा Lens है, सोचो। तो उस Lens के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। अब यहाँ पर तो मैं ऐसा बना नहीं सकता, आपको कंफ्यूजन हो जाएगा समझने में, तो हम थिन Lens भी कैसा दिखाते हैं, काफ़ी ज़्यादा बड़ा दिखाते हैं। तो आपके कोर्स में जो ये थिन Lens है, इसमें हमने बोला कि इसको कन्वर्जिंग Lens बोल रहे हैं। तो क्यों बोल रहे हैं, जब कभी भी इन्फिनिटी से कोई रेज आती है तो ये क्या करता है, Lens के अंदर जैसे ही ये रेज गुजरती हैं तो ये एक फिक्स पॉइंट पर आकर मिल जाती है, विच इज़ कॉल्ड फोकस, जिसे हम क्या बोलते हैं, फोकस बोलते हैं। आगे के लेक्चर्स में आप फोकस को अच्छे से समझ लोगे, इसकी नेक्स्ट video में मैं फोकस के बारे में डिस्कस ही करने वाला हूँ। फिलहाल के लिए अभी ये समझो कि जब कभी भी इन्फिनिटी से कोई रेज आती है और वो Convex lens से होकर जाती है तो किसी एक कॉमन पॉइंट पे जाके मीट करती है। झुंड होता है ग्रुप में, जैसे आप दोस्तों का एक कॉमन है, बढ़िया डॉन है ग्रुप का, तो सबके सब कॉमन जाकर लड़ाई हुई तो किसके पास जाते हैं, आजा भाई चल पंगा हो गया और देखने चलते हैं। तो वहाँ पर आपका क्या होता है, सबके सब एक कॉमन पॉइंट पे कन्वर्ज हो जाते हैं ना, ग्रुप बना देते हो। वैसे ही यहाँ पर पे भी आपका रेस का क्या बन जाता है, ग्रुप बन जाता है, यानी कि कॉमन सारे के सारे एक पॉइंट पर आकर मिल जाते हैं। इस Lens को हम क्या बोलते हैं, Convex lens बोलते हैं। अच्छा, एक चीज और, ये Lens कैसा होता है, इसकी अगर हम डेफिनेशन लिखें तो a lens, a lens which is, which is thicker, which is thicker at middle, thicker at middle and thinner at edges, यानी कि बीच पे आपका मोटा होगा और साइड साइड पे आपका क्या होगा, पतला सा होगा। तभी तो मैंने बोला ना एकदम पतली सुई की नोक के, और सुई के बीच में देखते हो कैसा दिखता है, मोटा मोटा दिखता है बीच में, तो बीच में आपका कैसा है, मोटा है, और आसपास पे आपका ये Lens कैसा है, यानी कि साइड पे कैसा है, एज पे थिनर है, पतला सा है। अब इसी के टाइप्स देखते हैं। देखो इसी को मैं क्या कर रहा हूँ, क्लासीफाइड कर रहा हूँ, इसी को इसके फर्दर क्लासिफिकेशन देख रहे हैं, ठीक है। तो देखो ये भी आपके तीन टाइप्स के होते हैं। Number first, number first lens जो आपका बनता है वो बनता है ऐसा कुछ, बिल्कुल वही Lens है, सेम Lens है। इसी Lens का एक और नाम होता है जिसको हम क्लासिफाइड कर कर बोल देते हैं बाई Convex lens.
बाई Convex lens. दिखाई दे रहा है यहाँ पर तक, नीचे तक? जी बिल्कुल, बाई Convex lens दिखाई दे रहा है। इसी को हम एक और नाम बोलते हैं, इसी से लिख देता हूँ, ज़्यादा बेटर दिखाई देगा, double convex lens, double convex lens. अच्छा, अगर कहीं पर आगे पे कोई क्वेश्चन आए और वहां पर बाई Convex lens बोलें तो सेम Lens है, डबल Convex lens बोले तो भी सेम Lens है। वहीं अगर आपसे Convex lens या कन्वर्जिंग Lens कुछ भी बोले तो ये टोटल चार नाम केवल किसके हैं, इसी Lens के हैं, यानी कि दोनों सरफेस से इसे क्या करा हुआ है, बनाया हुआ है। एक चीज़ और समझो साथ में, इसी के साथ कईयों को समझ में आई नहीं आई, मैंने बोला था इसको क्या करा है, दो बाउंड से, यानी कि दोनों सरफेस से बाउंड किया हुआ है ना, तो कैसे इसको अगर आप पूरा बढ़ा दो इमेजिनरी स्फीयर तैयार हो जाते हैं। देखो दोनों साइड को अगर हम बढ़ा दें तो ऐसे कुछ आपका स्फीयर बन जाता है। तो Lens की प्रॉपर्टी कब सेटिस्फाई होती है, जब दोनों में से, यानी कि इस पॉइंट में से भी या इस एज से भी, इस एज से भी, दोनों में से कोई ना कोई एक तो आपका स्फेरिकल होना ही चाहिए। एक स्फेरिकल है तो आपका Lens बन जाएगा, नहीं है तो फिर Lens नहीं बनेगा। ठीक है, पहला पॉइंट तो हमें समझ में आ गया। दूसरा Lens का क्या करो, एक साइड को ऐसे कुछ बना दो, ये आपका हो जाएगा। तो इस तरह के Lens को, एक सरफेस को जब हम प्लेन कर देते हैं, इस तरह के Lens को हम बोलते हैं plano convex lens. This lens is called plano convex lens. और फिर उसके बाद ये आता है हमारा कुछ इस तरीके से, ठीक है ना, जैसे आपका मून वगैरह बन रहा है ना, बिल्कुल उसी तरीके से आप समझ सकते हो। इस Lens को हम बोलते हैं concavo convex lens, concavo, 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 ठीक है, कॉन्केवो Convex lens. इस तरीके के Lens को क्या बोला जाता है, कॉन्केवो Convex lens. ये तो टाइप था कौन सा, कन्वर्जिंग या Convex lens का। अब एक और टाइप होता है concave lens. तो concave lens भी तीन पार्ट्स में बिल्कुल इसी तरीके से डिवाइड होता है। कैसे हम उसको डिवाइड करेंगे उसको करना, इसको साथ साथ में नोट भी करते रहो, आपके नोट्स भी कवर हो जाएंगे। चलो इस video पॉज करके ना स्क्रीनशॉट ले लेना। चलो मैं मिटा रहा हूँ, एक दो तीन, ठीक है। अब देखो, अब हमारा जो नेक्स्ट आने वाला है Lens का दूसरा टाइप, पहला टाइप तो क्या था, Convex था, और दूसरा टाइप आपका क्या आएगा मेरे भाई, मेरी बहन, मेरे बच्चे, छोटे मोटे चुन्नू मुन्नू से, तो ये आपका क्या आएगा, concave lens, which is called concave lens. अच्छा, concave lens कैसा होता है भाई? सर ऐसा होता है, हमें आता है सर, मैं बना के दिखाऊंगा, मैं बना के दिखाऊंगा सर, मैं ऐसे बनाते हैं ना क्लास में, जिसको आता है, जो पहले से कहीं कोचिंग वोचिंग में पढ़ के आ जाता है तो डायरेक्ट क्लास में मैं बताऊंगा सर। तो देखो दोनों में से कोई एक सरफेस स्फेरिकल होना चाहिए, पर concave lens के लिए हमने क्या करें, पूरे के पूरे दोनों सरफेस आपके स्फेरिकल पकड़ रहे हैं। अच्छा एक चीज़ और, इस Lens का नाम एक और होता है which is called diverging lens.
which is called diverging lens. अच्छा, डाइवर्जिंग Lens क्यों बोलते होंगे? पीछे बोल रहे थे कन्वर्जिंग, यानी कि पूरा झुंडा आके मिल रहा था। अब झुंड को क्या कर दिया, तोड़ दिया, तो सबके सब क्या हो जाएँगे, फैल जाएँगे ना। तो जब कभी भी इन्फिनिटी से, जब कभी भी इन्फिनिटी से या प्रिंसिपल एक्सिस, जिसको आप बाद में समझोगे, अभी केवल ऐसे समझो, जब कभी भी इन्फिनिटी से आपकी रेज आती हैं और आकर यहाँ पर लड़ने के बाद यहाँ से क्या हो जाती हैं, डाइवर्ज हो जाती हैं, यानी कि फैल जाती हैं। ऐसे आई और ऐसे डाइवर्ज हो गई, कैसे आई, ऐसे आई और ऐसे आपकी डाइवर्ज हो गई, तो तब इसका नाम क्या रखा, डाइवर्जिंग Lens. किसी एक पॉइंट पे, कॉमन पॉइंट पे आके मिल रही थी तो कन्वर्जिंग, किसी एक पॉइंट से या कहीं से आपके इन्फिनिटी से आकर फैल गई पूरी की पूरी, बिल्कुल सीधे आ रही थी, ऐसे क्या हो गई, फैल गई, तो आपकी क्या हो जाएँगी, डाइवर्जिंग लेंसेज हो जाएँगे। तो चलो आगे को बढ़ते हैं। अब इसी में जैसे इसकी डेफिनेशन क्या लिखेंगे, a lens, a lens which is, last वाला याद करो, which is thicker in middle, बोला था ना मिडिल पे क्या है, थिक, तो ये Lens क्या होता है, जस्ट उसका उल्टा होता है। A lens which is thinner, thinner in middle, thinner in middle and thicker, thicker at edges, thicker at edges, यानी कि एजेस पे ये जो साइड वाले पोर्शन है इसके, ये एकदम साइड वाले पोर्शन, ये क्या होते हैं, इस Lens के थिक होते हैं। अगर आप थ्री डी में सर्च करोगे ना, गूगल में जाकर सर्च करना इस video के बाद, तो वहाँ पर आप देखोगे इनकी थ्री डी इमेज आपको मिलेगी। जो आपका Concave lens है ना, वो साइड पे, यानी कि साइड पे आपको मोटा देखने को मिलेगा, वहीं अगर Convex को देखोगे तो बीच पे आपका मोटा देखने को मिलेगा। तो जाके चेक करना, या तो video को पॉज करो, अभी जाओ वहाँ पे जाकर देखो, फिर उसके बाद वापस आओ कि मैंने सही बताया या नहीं बताया, ठीक है। तो देखो अब आगे को बढ़ते हैं, थिनर एट एजेस। बात करें इसी की क्लासिफिकेशन की, इसी को हम क्या करते हैं, फर्दर क्लासीफाइड करते हैं, फर्दर क्लासीफाइड करते हैं। ये भी तीन टाइप्स में डिवाइड होता है, सिंपली टाइप्स भी बोल सकते हो, टाइप्स ऑफ Concave lens, आपकी मर्जी है। तो इसका जो सबसे पहला टाइप है वो है वही जो पहले का था, ये बिल्कुल वही है पहले वाली की तरह, पहले वाले की तरह। इसको बोलते हैं बाई Concave lens, बाई Concave lens. इसी को बोलते हैं डबल Concave lens, इसी को बोलते हैं डबल Concave lens, यानी कि दोनों साइड से दिखाई दे रहा है डबल Concave lens, ठीक है ना। अब आगे को दूसरा, मैंने क्या करा था पिछले वाले में, एक सरफेस को प्लेन बना दिया था। क्या करो, सिंपली एक सरफेस को आप क्या कर दो, प्लेन बना दो, ये आपका क्या बन जाएगा, plano concave lens. This is known as plano concave lens. और तीसरा आपका कुछ इस तरीके से बनाना है, ऐसे और ऐसे, ये आपका, इसका नाम होता है कॉन्वेक्सो concave lens. This is known as convex और concave lens. आपके कोर्स में ज़्यादातर जो आपको पढ़ना है वो आपको बाई convex lens, बाई concave lens और बाई, बाई convex lens और बाई concave lens, यही दो Lens आपने पढ़ने हैं। अल्टीमेटली कन्वर्जिंग और डाइवर्जिंग लेंसेज आपको पढ़ने हैं। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे इनसे रिलेटेड जो आपके फॉर्मूले और डेरिवेशंस वगैरह होती हैं और इसकी इमेज फॉर्मेशन जो बनती है। तो जो नेक्स्ट video आएगी उसमें हम centre of curvature, radius of curvature, focal plane, focus, focal length कहाँ पे बनती है, तो ये सारी चीज़ें देखेंगे। उसकी नेक्स्ट video में इमेज फॉर्मेशन कहाँ पे रियल बनेगी, मिरर के लिए याद है ना, नहीं देखी video तो जाके देखो, ठीक है ना। तो मिरर के लिए आपको याद होगा, मिरर के लिए देखोगे इमेज फॉर्मेशन जैसे पीछे देखी थी वैसे ही यहाँ पे भी हम क्या देखेंगे, Lens के लिए इमेज फॉर्मेशन देखेंगे और उसके बाद Lens फार्मूला और चैप्टर आपका खत्म, बच्चे खुश, छुट्टी। तो चलो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट लेक्चर में। Till then bye bye, take care and God bless you all.